नमस्कार, Money Mantra में आपका स्वागत है और Money Mantra में आज हम 2009 के उस बारे में बात करेंगे जिसका सीधा साधा लेना देना media से है और वो है पैसे देकर राजनीतिक प्रसार करवाना। जी हाँ, पैसे देकर या पैसे लेकर राजनीतिक प्रसार करवाना, जिसे पेड कंटेंट की हम बात करते हैं। Editors Guild of India ने इस बारे में पिछले हफ्ते ही एक बहुत ही सख्त चिट्ठी लिखी है, प्रेस रिलीज लिखी है कि इस तरह की बातें बंद होनी चाहिए। दूसरी बड़ी बात उन्होंने जो उठाई है वो उठाई है प्राइवेट इक्विटीज के बारे में, जिसके तहत media कंपनीज कंपनियों में अपना शेयर लेती हैं और उनका प्रसार प्रचार वो करती हैं। इन दोनों ही बातों को Editors गिल्ड ने अनएथिकल बोला है और इस पर चर्चा करने के लिए चार तीन खास मेहमान हमारे साथ में इस समय मौजूद हैं। K Sachidananda Murthy, जो कि Editors गिल्ड के पिछले तीन बार से जनरल सेक्रेटरी हैं और उसके साथ में हैं Paranjoy Guha Thakurta, जो कि किताबें लिख चुके हैं एथिक्स, media एथिक्स के बारे में, और Anurag Batra हैं जो कि चेयरमैन और editor in chief हैं Exchange for Media के, जो कि कई पत्रिकाएँ निकालते हैं और वेबसाइट पर काम करते हैं। जल्दी से पहले मैं लोगों को ये बता दूं कि media इंडस्ट्री हमारे मुल्क में इस समय है क्या और क्यों इतना झगड़ा इस बात को लेकर के हो रहा है, और क्योंकि इसका लेना देना सिर्फ media के एथिक्स से नहीं है, media के बिजनेस से भी है। अगर देखें तो हम हिंदुस्तान जो है सबसे बड़ा बाजार इस समय अखबारों का है पूरी दुनिया के अंदर। 107 मिलियन, 10 करोड़, 7 लाख अखबार रोज हिंदुस्तान में बिकते हैं। जी हाँ, और उसको अगर हम देखें तो उनकी रीडरशिप जो है, अगर साढ़े चार आदमी एक अखबार पढ़ता है जो उसके लिए, तो कोई 45 करोड़ लोग हर दिन कोई ना कोई अखबार किसी ना किसी भाषा में हिंदुस्तान में पढ़ते हैं। कुल एडवर्टाइजमेंट रेवेन्यू हमारा जो प्रिंट media है उसका कोई चौदह हजार करोड़ के आसपास आकर बैठता है। और टेलीविज़न की अगर हम बात करें तो हिंदुस्तान में इस समय 417 टेलीविज़न चैनल हैं, 50 करोड़ से ज़्यादा लोग इसको देखते हैं और 10,000 करोड़ का एनुअल इनकम, एनुअल रेवेन्यू जो एडवर्टाइजमेंट से आता है वो इसको मिलता है। हमारे मुल्क में इस समय सिर्फ 25 ऐसी कंपनी हैं जो कि लिस्टेड कंपनीज हैं media की, और उनका कुल मार्केट कैप इस समय जो है वो है 29,309 करोड़। तो ये एक बड़ा बिजनेस है और इस बिजनेस में इस साल मंदी के बाद में सबसे ज्यादा मंदी जो है वो देखी गई है। वो भी हम आपको उसके आंकड़े अभी कुछ देर में बताएंगे। लेकिन ये समस्या 2009 में इसलिए हुई है कि 2009 में एक तो हमारे आम चुनाव हुए थे और उसके बाद में कई राज्यों के बहुत महत्वपूर्ण चुनाव हुए हैं, जिसकी वजह से media पर यह आरोप है कि वो पैसे लेकर के लोगों का प्रचार कर रहा है। कितनी बड़ी समस्या है और क्या ये इतनी बड़ी हो गई है कि Editors Guild को अब कहना पड़ रहा है कि उसके खिलाफ वो मुहिम चलाएँगे।
ये समस्या बहुत बड़ा बन गया इस जो 2009 के चुनाव में, क्योंकि तो पहले भी एक दो कॉन्स्टिट्यूंसीज में एक दो कैंडिडेट्स तो करते थे, मगर इस बार तो पैकेज, जो पैकेज न्यूज़ बन गया, तो कई राज्यों में आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, महाराष्ट्र, ये तीन राज्यों में तो ये पैकेज न्यूज़ का बहुत बड़ा असर पड़ा। क्यों तो कहीं छोटे छोटे न्यूज़पेपर, कहीं बड़े न्यूज़पेपर, तो उनको पॉलिटिकल पार्टीज को बोलेंगे ठीक है आप तो इतना कॉन्स्टिट्यूंसी है इस राज्य में, इसको इतना लाख रुपए दे दीजिए, हम आपको पेड न्यूज़। तो पेड न्यूज़ क्या है, आप तो एडवर्टाइजमेंट ले लीजिए, उसमें कोई ये है नहीं, क्यों तो उसमें publish by Bharatiya Janata party, Congress party, जो कैंडिडेट का है। यहाँ ऐसा नहीं, न्यूज़ छापता है फ्रंट पेज पर, पूरा पेज पर, ये भाजपा आगे है या कांग्रेस आगे है, क्यों आगे है, ये सब लिखते हैं, मगर उनका पत्रकार का नाम आता है। तो ये तो जैसे न्यूज़ जैसे ही छापते हैं और इसको कोई एडवर्टाइजमेंट मगर तो हम बोलते हैं आप तो न्यूज़ तो आपका रिपोर्टर्स को, फोटोग्राफर्स को भेजना, न्यूज़ गैदर करना, उसको छापना है, उस पर कोई बायस नहीं होना चाहिए, इंटिमिडेशन होना नहीं चाहिए और जब पैसे का असर नहीं होना चाहिए।
जैसे नहीं छापते। न्यूज़।
Tubar.com.